तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हरियाणा लोक सेवा आयोग की HCS की परीक्षा 12 सितंबर 2021 को निर्धारित है। उससे संबंधित अब हरियाणा लोक सेवा आयोग ने कुछ आंकड़े जारी किए हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको वो आंकड़े बताऊंगा। उससे पहले एक महत्वपूर्ण नोटिस मैं आपको बताना चाहता हूं। तो आप देख सकते हैं hpsc ने एक Corrigendum इशू किया था HCS exam से संबंधित। In partial modification of advertisement number तीन बटा दो हज़ार इक्कीस vide which एक सौ छप्पन post of HCS जो इशू की गई थी उनमें एक post को घटा दिया गया है। कौन सी post है? General category की है और post का नाम है Assistant Registrar cooperative society. तो देखिए कुल एक सौ छप्पन पद विज्ञापित किए थे, उनमें से एक post को घटा दिया है। अब कितने रह गई हैं? केवल एक सौ पचपन वैकेंसीज रह गई हैं। तो ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो अब कितनी हो गई? अब आपको एक सौ छप्पन नहीं कहनी है, एक सौ पचपन वैकेंसीज कहनी है, एक वैकेंसी घट गई है। तो चलिए अब हम ऑफिशियल डाटा की ओर बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे HCS व अलाइड सर्विस के एक सौ छप्पन पदों के लिए एग्जाम बारह सितंबर को होगा। तो इन्होंने भी जो है अभी जो मैंने आपको नोटिफिकेशन दिखाया था उस पर ध्यान नहीं दिया है। एक सौ पचपन पद रह गए हैं और कितने आवेदन आए हैं? डेढ़ लाख आवेदन आए हैं मात्र एक सौ पचपन पदों के लिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। और तेरह जिलों में यह एग्जाम होगा, बाईस जिले हैं हरियाणा में और पांच सौ अड़तीस केंद्रों पर एग्जाम होगा। तो इस बार hpsc के सामने एक बड़ी चुनौती है कि कांस्टेबल भर्ती पेपर लीक हुआ था, जैसा कि आप सभी को पता है, उसको देखते हुए hpsc के सामने बड़ी चुनौती है कि इस तरह की घटना को कैसे रोका जाए। तो एक बार देख लेते हैं कि एग्जैक्ट कितने फॉर्म फिल किए गए हैं। आप देख सकते हैं कुल एक लाख अड़तालीस हजार दो सौ बयालीस अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। तो इस हिसाब से कितने हुए, एक पद के लिए कितने लोग लाइन में हैं, तो एक बार कैलकुलेट करके देख लेते हैं कितना कंपटीशन है। तो हमने अपना कैलकुलेटर ओपन कर लिया है। एक लाख अड़तालीस हजार दो सौ बयालीस जो है विद्यार्थियों ने फॉर्म फिल किया है। कितनी post के लिए? एक सौ पचपन। तो आप देख सकते हैं लगभग नौ सौ छप्पन विद्यार्थी खड़े हैं लाइन में एक post के लिए। ये सभी गैजेटेड वैकेंसीज हैं, जैसा कि आप सभी को पता है काफी हाई प्रोफाइल ये वैकेंसीज होती हैं और नौ सौ छप्पन लोग जो हैं एक वैकेंसी के लिए लाइन में लगे हुए हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि कितना ज्यादा कंपटीशन है एक वैकेंसी के लिए, नौ सौ छप्पन लोग लाइन में हैं। एक बार पूरी खबर को पढ़ लेते हैं। हरियाणा लोक सेवा आयोग ने HCS और अलाइड सर्विस के एक सौ पचपन पदों के लिए होने वाले प्री एग्जाम की तैयारियां शुरू कर दी हैं। पिछले दिनों हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग द्वारा कांस्टेबल की भर्ती के लिए हुई लिखित परीक्षा का पेपर लीक होने के बाद से hpsc के सामने भी नई चुनौतियां पैदा हो गई हैं। ऐसे में इस बार सुरक्षा के भी पुख्ता प्रबंध रहेंगे और सभी परीक्षा केंद्रों पर नजर रहेगी। बेशक राज्य सरकार नकल विरोधी विधेयक विधानसभा के हालिया मानसून सत्र में पास कर चुकी है, लेकिन अभी तक यह कानून नहीं बन पाया है। विधेयक पर राज्यपाल की मुहर लगने के बाद सरकार द्वारा नोटिफिकेशन जारी करेगी। HCS के एग्जाम बारह सितंबर को होने हैं। ऐसे में अगर इससे पहले सरकार का नोटिफिकेशन आएगा तो नया कानून इन परीक्षाओं पर लागू होगा।
बहरहाल परीक्षाओं को लेकर बृहस्पतिवार को मुख्य सचिव विजय वर्धन ने हाई लेवल मीटिंग की। प्री एग्जाम के लिए प्रदेश के तेरह जिलों में कुल पाँच सौ अड़तीस एग्जाम सेंटर बनाए जाएंगे। कुल एक, एक लाख अड़तालीस हजार दो सौ बयालीस अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। विजय वर्धन की बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबंधित जिलों के डीसी भी कनेक्ट हुए। मुख्य सचिव ने जिला उपायुक्तों को कहा कि वे अपने जिलों में मजिस्ट्रेट या कार्यकारी मजिस्ट्रेट की नियुक्ति करेंगे। मजिस्ट्रेट और पुलिस की संयुक्त टीमें जिलों में बनाए गए परीक्षा केंद्रों का दौरा करें और केंद्र के आसपास के क्षेत्र में चेकिंग करें। नजर रखी जाए कि किसी परीक्षा केंद्र के आसपास किसी व्यक्ति या वाहन की संदिग्ध मूवमेंट ना हो। संवेदनशील केंद्रों पर विशेष निगरानी रखने को कहा है। डीसी एग्जाम की मॉनिटरिंग करेंगे। अपने जिले के एक नोडल अधिकारी नियुक्त करना होगा। एग्जाम सेंटर में कमरों, फर्नीचर, पीने के पानी की व्यवस्था व शौचालय की सुविधा का प्रबंध करने का जिम्मा भी कोऑर्डिनेटर का रहेगा। एग्जाम के दौरान वीडियोग्राफी भी होगी और सीसीटीवी की जद में एग्जाम होंगे। किसी भी तरह का उपकरण, mobile phone, pen drive, tab लेकर जाने पर पाबंदी रहेगी। बैठक में एडीजीपी कानून एवं व्यवस्था जो कि है नवदीप सिंह विर्क जी ने पुलिस अधीक्षकों को निर्देश दिए कि परीक्षा केंद्र केंद्रों व उसके आसपास के क्षेत्र में चेकिंग की जाए। परीक्षा के दिन केंद्रों के बाहर किसी भी सूरत में भीड़ न जुट, जुटने दी जाए। बारह सितंबर को दो शिफ्ट में एग्जाम होगा, सुबह दस से दोपहर बारह बजे तक। ये तो आपको पता ही है, एडमिट कार्ड के जरिए आपको पता चल ही गया होगा। और तीन से पांच बजे तक सी सेट का पेपर होगा। कुल एक सौ पचपन पदों में से एससीएस कार्यकारी शाखा के अड़तालीस, डीएसपी के सात, ईटीओ के चौदह, डीएफएससी के पांच और एक क्लास तहसीलदार के चार, सहकारी समितियों के असिस्टेंट रजिस्ट्रार के एक, जो कि अब घटा दी गई है और अब एक भी वैकेंसी नहीं रह गई है। एईटीओ के पांच, बीडीपीओ के छियालीस, ट्रैफिक मैनेजर के तीन, डीएफएससी, डीएफसीओ दो और असिस्टेंट एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर के इक्कीस पद है। इस, इस प्रकार से टोटल एक सौ पचपन पद हैं, जिसके लिए एक लाख अड़तालीस हजार दो सौ बयालीस आवेदन आए हैं और इस हिसाब से नौ सौ छप्पन लोग एक वैकेंसी के लिए लाइन में खड़े हैं। तो आप देख सकते हैं काफी ज्यादा कंपटीशन है। तो आप सबकी क्या राय है इस इन आंकड़ों पर? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।